Dear Students, Welcome to Gatelectures.com देखिए UGISnet की जो committee है उन्होंने एक recently एक notification release किया है on 8th of January 2018 जहाँ पर उन्होंने जो UGISnet examination का pattern है उसके changes जो उसमें हुए है उसके बारे में notify किया है देखिए पहले जब UGISnet का examination होता था तो यहाँ पर हमार पास 3 papers होते थे Paper 1, Paper 2 और Paper 3 Paper 1 जो के एक non-technical section था जिसके अंदर general awareness, teaching aptitude, research aptitude और हमार पास जितने भी general awareness के लिए सब चीज़ें है जो non-technical है वो हमार पास paper 1 के अंदर आते थे और paper 1 सब के लिए common था उसके बाद भी paper 2 भी technical था और paper 3 भी technical था लेकिन paper 2 और paper 3 में comparatively paper 3 was slightly more difficult as compared to paper 2 अब UG Senate की जो committee है, they were facing challenges regarding the examination because examination था उसको काफी poor response मिल रहा था students के तरफ से many students applied for the examination but उतने students ने examination के लिए अपेर नहीं किया तो इसी वज़े से जो committee है they wanted की ये जो examination है साल में दो बार की जगे पर साल में एक बार ही हुआ होना चाहिए लेकिन इस बारे में जो हमेरे पास court में decision जल रहा था they decided की साल में examination दो बार ही होगा लेकिन हम इस examination की pattern को पहले से comparative ले थोड़ा सा easy या फिर थोड़ा सा simpler बना सकते हैं पहले जो हमारे पस paper 2 और paper 3 था दोनो paper 2 और paper 3 हमारे पस technical थे लेकिन जो हमारे पस paper 3 था वो slightly difficult था as compared to paper 2 अब उन्होंने क्या किया है कि instead of paper 2 और paper 3 दो अलगलग examination होने की जगह पर उन्होंने decide किया है कि हम लोग सिर्फ एक ही examination रखेंगे जो कि हमारे पास paper 2 रहेगा जिसके दर सारा technical portion cover हो पहले जब आप इस examination को आप देते थे तो आपको पूरा दिन examination के लिए आपको जाना पड़ता था विकास सुबह 9.30 या 9.00 बजे आपका examination शुरू होता था जो कि शाम को लगवर 5.00 बजे करीब आप free होता थे लेकिन अब इस examination में आपको इतना time spend करने के ज़रूरत नहीं है because committee ने decide किया है कि हम इसकी जो total duration है उसको भी कम करेंगे और total duration को हम 3 hours के approximately कर देंगे अब हमारे पास सिर्फ दो ही paper है वो है paper 1 और paper 2 paper 1 हमारा non-technical है जिसके अंदर सिर्फ 1 घंटे का examination होगा और जो हमारा paper 2 है वो हमारा technical है जिसके अंदर हमारा 2 घंटे का examination होगा और इस पूरी notification के दोरान UGC ने या फिर जो committee है जो examination कराती हो ने कहीं पर भी CVC ने कहीं पर भी ये mention नहीं किया है कि इस examination के pattern में किसी तरह का कोई change होगा उन्होंने बस इस exam के pattern के अंदर changes तो किया है लेकिन syllabus के अंदर कोई भी changes उसको notify नहीं किया गया है तो इसी वज़े से मैं expect कर रहा हूँ कि जो इसकी detailed notification नोटिफिकेशन 1st of February को आएगी तो मैं expect कर रहा हूँ कि यहाँ पर कोई बहुत बढ़ा changes in syllabus के अंदर नहीं होगा जो syllabus आप पहले पढ़ रहे थे यह उन बाचों के लिए हैं जो कि पहले पिछले एक साल या दो साल से prepare कर रहे है जो syllabus आप पहले पढ़ रहे थे अभी भी आप वही syllabus पढ़ेंगे लेकिन ज्यादा changes pattern में examination में syllabus में नहीं आएगा सिर्फ pattern के अंदर यहाँ पर कुछ changes आए है अब देखिए notification है क्या notification में जो committee उनने बताया है कि हमारे पास जो paper 1 है वो हमारा 100 number का paper होगा और उसके अंदर 50 questions आएगे और यह total एक घंटे की duration में आपका paper 1 का examination होगा सुबह 9.30 यानि कि सुबह 9.00 बज़े से शुरू होकर सुबह 10.00 बज़े तक यह paper रहेगा फिर जो हमारा paper 2 है वो total हमारा 200 number का होगा जिसके अंदर आपके 100 questions होगे हर एक question आपका 2 number का होगा और यह आपका 2 घंटे कराएगा सुबह 11.00 बज़े से शुरू होकर एक बज़े तक यह paper 2 हमारा चलेगा अब यहाँ पर जो complete notification है इस examination के बारे में CBSC इसको 1 February 2018 को release करेगा आप तक complete notification नहीं आया है यह सिर्फ एक short notification है यानि यह जास्त एक short information कि yes we are doing something और हम इस examination के pattern में कुछ ना कुछ changes को कर रहे है और जो examination है वो आपका 6 April को होगा इसकी जो forms है उस 6 March को यानि कि 6 March से release होंगे और आप तब इस forms के form को भर सकते हैं अब देखिए candidates यहाँ पर काफी बचों को यह बहुत सबसे common question यह होगा कि क्या इस examination के syllabus में कुछ changes होंगे या नहीं होंगे syllabus के changes के बारे में अब तक कोई information नहीं आई है लेकिन अगर कोई official information आती है तो हम लोग सबसे पहले आपको उसके बारे notify करेंगे secondly हमारे according जादा syllabus के नतर major changes नहीं होंगे जो syllabus इस समय पर है वही syllabus most probably वही syllabus आप इसकी examination में आप cover करेंगे अगर आप यह अगर आप internet computer science के examination के बारे में के लिए prepare कर रहे हैं तो you can refer to our video lectures जो कि हमारे चैनल में यह आपर दिये गए है you can just refer to our video lectures और for the complete study material preparation material just call on the contact numbers which is given below in this video okay and thank you for watching this video all the best for exam preparation